आज का ये वीडियो दोस्तों गेमर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, because दोस्तों दो भी गेमर्स हैं जो कि दोस्तों नेक्स्ट ईयर 2022 में एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन बाय करना चाहते हैं, वो भी अंडर 20,000। सो दोस्तों इस वीडियो में मैं ऐसा तीन स्मार्टफोन लेके आया हूँ जो कि दोस्तों आपको नेक्स्ट ईयर 2022 में अंडर 20,000 गेमिंग के लिए बेस्ट देखने को मिलने वाली है। सो दोस्तों अगर आप गेमर्स हो तो आपके लिए स्पेशली ये वीडियो है। सो आप वीडियो को एंड तक जरूर से जरूर वॉच करना। सो चलिए करते हैं वीडियो को फटाफट से start without wasting a second. So दोस्तों फर्स्ट जो फ़ोन है दोस्तों नेक्स्ट ईयर 2022 में गेमर्स के लिए बेस्ट होने वाली है अंडर 20,000, वो दोस्तों हमें iQOO की तरफ से देखने को मिलती है iQOO 5 SE, जहाँ के दोस्तों इस फ़ोन में आपको डिज़ाइन के मामले में प्लास्टिक बैक देखने को मिलेगी एंड साथ ही दोस्तों रियर साइड में आपको एक ट्रिपल रियर सेटअप कैमरा भी देखने को मिल जाएगी। एंड साथ ही दोस्तों इस फ़ोन में आपको एक सुपर एमोलेड प्लस यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश के साथ ये स्क्रीन आने वाली है। एंड नेक्स्ट बात कर लो इसकी पावर की, इसकी चिपसेट की, तो यहाँ पे आपको डायमेंसिटी 1200 SoC देखने को मिलने वाली है। सो अभी तक जिस भी स्मार्टफोन में यहाँ पे डायमेंसिटी 1200 देखने को मिली है तो उस फ़ोन में अभी तक तो कोई सा भी हीटिंग प्रॉब्लम ना ही दोस्तों गेमर्स के लिए कई कोई तरह का भी यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिली है। तो ऑल ओवर बात करूँ तो ऑफकोर्स ये फ़ोन आपके लिए ही होने वाला है। एंड दोस्तों इस फ़ोन में आपको एक फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी प्लस आपको 67 वाट का एक फास्ट चार्जर भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगी। तो ऑल ओवर सब कुछ बात करूँ, एक अच्छी चिपसेट भी देखने को मिल रही है, एक अच्छी आपको स्क्रीन रिफ्रेश भी इस फ़ोन में देखने को मिल रही है एंड एक बड़ी बैटरी भी देखने को मिल रही है। साथ ही दोस्तों आपको एक यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिली है। सो ऑफकोर्स ये दोस्तों बेस्ट फ़ोन होने वाली है अंडर 20,000 नेक्स्ट ईयर। तो अगर लॉन्चिंग की बात करूँ तो ऑलरेडी से ही चाइना में 20 दिसंबर को ही लॉन्च हो चुका है एंड शायद से आपको नेक्स्ट ईयर दोस्तों जनवरी के लास्ट तक ये फ़ोन आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाने वाली है। एंड प्राइसिंग की बात करूँ तो अबाउट ये दोस्तों आपको अंडर 20,000 ही देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट एक फ़ोन दोस्तों हमें Xiaomi की तरफ से भी देखने को मिलेगा, Xiaomi 11i। तो दोस्तों एक बात बता दूं, आप इस कन्फ्यूजन में मत रहना कि Xiaomi 11i hyper charger. Basically दोस्तों Xiaomi 11i में इस सीरीज में आपको दोस्तों दो फ़ोन देखने को मिलने वाली है, Xiaomi 11i and Xiaomi 11i hyper charger, जिसमें कि दोस्तों आपको एक, अ, 120 वाट का एक हाइपर चार्जर देखने को मिला है। सो ये दोनों फ़ोन दोस्तों बिल्कुल से अलग है। एंड दोस्तों ये फ़ोन आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट में भी चेक करो जाके, तो वहाँ पे आपको इसका लॉन्चिंग देखने को मिल जाएगा, जो कि दोस्तों 6 जनवरी को वहाँ पे देखने को मिल रही है। ऑलरेडी से ये चाइना में लॉन्च हो चुकी है दोस्तों। यहाँ पे चाइना में जो लॉन्च हुआ है दोस्तों आपको Xiaomi 11 सीरीज के नाम से लॉन्च की गई है। सो आप इस कन्फ्यूजन में मत रहना कि दोस्तों ये दोनों फ़ोन सेम है। सो अब स्पेक्स की बात करो तो यहाँ पे कहा जाता है कि आपको डायमेंसिटी 920 का एक SoC इस फ़ोन में देखने को मिलने वाली है, जो कि दोस्तों एक गेमर्स के लिए एक अच्छा ही चिपसेट होने वाली है। एंड दोस्तों डिस्प्ले में यहाँ पे आपको एक super AMOLED display with 120 hertz refresh rate के साथ देखने को मिलने वाली है। एंड साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाली है। एंड साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक फोर थाउजेंड एम एच या फिर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भी इस फ़ोन में प्रोवाइड किया जा रहा है।
सो ऑल ओवर बात करो तो ये भी एक बेस्ट फ़ोन होने वाला है आपके लिए अंडर 20,000 नेक्स्ट ईयर अगर आप गेमिंग के लिए एक स्मार्टफोन को ढूंढ रहे हो। सो आप इसके लिए भी वेट कर सकते हो। वैसे तो ये दोस्तों आपको मैंने बता ही दिया कि ये आपको 6 जनवरी को इसका लॉन्चिंग देखने को मिल जाएगी। एंड प्राइसिंग की बात करूँ तो जो Xiaomi 11i है इसका प्राइस आपको अबाउट 20,000 के आसपास ही देखने को मिलने वाली है। अगर एक दो हज़ार ऊपर नीचे भी हुई तो वो दोस्तों कार्ड वगैरह ऑफर लगा के आपको ऑल ओवर बात करूँ तो ये अंडर 20,000 ही देखने को मिलने वाली है। And Xiaomi 11i hyper charger है वो दोस्तों आपको लगभग से दोस्तों, अ, 25,000 के आसपास देखने को मिल जाएगी। एंड दोस्तों यहाँ पे जो अब एक तीसरा फ़ोन है वो दोस्तों हमें पोको की तरफ से देखने को मिलती है, पोको एक्स सीरीज की तरफ से Poco X four N F C. मुझे नहीं लगता दोस्तों इंडिया में आते आते यहाँ पे इस फ़ोन में एन एफ सी का सपोर्ट देखने को मिलेगी। जैसे कि दोस्तों आपको पता ही हो लास्ट टाइम यहाँ पे जो पोको एक्स थ्री था उसमें भी यहाँ पे लास्ट में एन एफ सी देखने को मिली थी, बट दोस्तों एन एफ सी बस चाइना के फ़ोन में ही सपोर्ट देखने को मिली थी। इंडिया में आते आते हमें एन एफ सी वगैरह नहीं देखने को मिली, तो इस कारण से एन एफ सी वहाँ पे रिमूव कर दिया गया था इंडिया में आते आते। सो सेम लगता है सेम केस इस बार भी होने वाली है। एंड अगर इस फ़ोन की बात कर लो तो जैसे कि उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ, जैसे कि आपको पता ही होगा कि अगर आप अभी के हिसाब से करंट डेट के हिसाब से अंदर 20,000 के रेंज में अगर आप एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन करो तो वहाँ पे आपको पोको एक्स थ्री प्रो का नाम ज़रूर से ज़रूर दिखाई देगा। तो सेम मुझे भी लगता है कि दोस्तों इस साल भी यही होने वाला है। यहाँ पे दोस्तों इस साल अंदर 20,000 आपको पोको एक्स फोर देखने को मिलने वाली है। सो, अगर यहाँ इस फ़ोन के स्पेक्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दोस्तों डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी एक एस ओ सी देखने को मिलने वाली है। एंड साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। एंड और दोस्तों इस फ़ोन में यहाँ पे आपको एक फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी प्लस एक सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जर सपोर्ट भी इस फ़ोन में देखने को मिलने वाली है। सो ऑल ओवर दोस्तों ये भी एक बेस्ट फ़ोन होने वाली है under twenty thousand next year. So अगर आप इस फ़ोन के लिए भी वेट करना चाहते हो तो और ऑफकोर्स आप इस फ़ोन के लिए भी वेट कर सकते हो। सो दोस्तों आज का यही तीन फ़ोन था जो हमारे लिस्ट में था, जो कि आपको under twenty thousand next year best gaming phone होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, because दोस्तों आप लोग के एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब से हम लोग को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। एंड इस मोटिवेशन के साथ हम लोग कोशिश करते हैं कि आपके लिए एक और ज़्यादा बेहतर कंटेंट आपको प्रोवाइड करें। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।